हमारे हिंदू धर्म का प्रमुख त्यौहार है मकर संक्रांति। मकर संक्रांति जो है वो 14 जनवरी को मनाई जाती है। सूर्य का मकर राशि में प्रवेश करना ही मकर संक्रांति कहलाता है। इस साल 2023 में मकर संक्रांति 14 जनवरी को मनाई जाएगी या फिर 15 जनवरी को, इस संबंध में बहुत बड़ा कन्फ्यूज़न बना हुआ है। तो इसी कन्फ्यूज़न को दूर करते हुए कुछ विशेष उपाय बताऊंगी, इसीलिए जानकारी पूरी सुनिएगा और अच्छी लगती हो तो अपने फ्रेंड्स फैमिली में शेयर कर दीजिएगा। जिस किसी ने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए बेल आइकन के साथ में, ताकि जो भी जानकारी जो भी उपाय बताऊं वो आप अपने जीवन में अपना सको और अपने जीवन की परेशानियों को दूर कर सको। तो चलिए जान लेते हैं कि सबसे पहले मकर संक्रांति का त्यौहार 2023 में किस दिन मनाया जा रहा है। हिंदू पंचांग के अनुसार ग्रहों के राजा सूर्य 14 जनवरी 2023 की रात आठ बजकर इक्कीस मिनट पर मकर राशि में गोचर करेंगे। उदय तिथि 15 जनवरी को प्राप्त हो रही है। जिस दिन उदय तिथि रहती है उसी दिन से किसी तीज त्यौहार को मनाया जाता है। ऐसे में मकर संक्रांति नए साल में 14 जनवरी की जगह 15 जनवरी को मनाई जाएगी, क्योंकि उदय तिथि जो है वो 15 जनवरी को है। मकर संक्रांति पे दान पुण्य का विशेष महत्व है। अगर मकर संक्रांति पे अपने जीवन की परेशानियों को दूर करने के लिए कुछ विशेष वस्तुओं का दान करते हैं तो आपका जीवन खुशियों से भरा रहेगा। साल भर किसी भी तरह की परेशानियों का सामना नहीं करना पड़ेगा। तो चलिए जान लेते हैं ऐसी कौन सी वस्तु है जिनका दान करने से हमें शुभ फल की प्राप्ति होती है। मकर संक्रांति पर तिल के लड्डुओं के साथ साथ खिचड़ी बनाने का भी विशेष महत्व है और इसीलिए इसे खिचड़ी पर्व भी कहा जाता है। मकर संक्रांति पर खिचड़ी जो बनाई जाती है उसमें चावल, उड़द की दाल और हरी सब्जियों का उपयोग किया जाता है। ये चीज़ें शनि, बुध, सूर्य और चंद्रमा से जुड़ी हुई हैं। इस दिन खिचड़ी खाना और दान करना बहुत ही शुभ माना जाता है और ऐसा करने से ग्रहों की कृपा आप पर बनी रहती है। दूसरी चीज़ है कंबल। कंबल का दान करना बहुत ही शुभ होता है। ऐसा करने से राहु दोष दूर होता है। गरीब, असहाय और ज़रूरतमंद लोगों को काले रंग के कंबल का दान करना बहुत ही शुभ है मकर संक्रांति पर। साथ ही तिल का दान, तिल चाहे सफ़ेद हो या काली हो, तिल का दान बहुत महत्वपूर्ण रहता है, लेकिन अगर काली तिल होती है तो बहुत ही शुभ माना जाता है। इस दिन तिल का दान करने से हर प्रकार के दोष दूर होते हैं। इससे शनि दोष से मुक्ति मिलती है। इसके अलावा भगवान विष्णु, सूर्य और शनि देव की कृपा आप पर बनी रहती है। और अब आता है घी। घी का दान करना मकर संक्रांति पर बहुत ही शुभ माना जाता है, क्योंकि घी को सूर्य और गुरु ग्रह से जोड़कर देखा जाता है। मकर संक्रांति के पर्व पर सूर्य की आराधना करना बहुत ही शुभ है और इस साल यह गुरुवार के दिन पड़ रही है। ऐसी स्थिति में घी का दान करने से कुंडली में सूर्य और गुरु ग्रह मजबूत होंगे। यह दोनों ग्रह जीवन में सफलता और सुख समृद्धि, मान सम्मान देने वाले होते हैं। और अब आता है गुड़। गुड़ जो है बहुत ही शुभ रहता है। गुड़ को गुरु ग्रह से जोड़ा गया है और मकर संक्रांति जो है गुरुवार के दिन पड़ रही है, इसीलिए इस दिन गुड़ का दान बहुत ही शुभ है। आपकी कुंडली में अगर गुरु ग्रह को मजबूत करना है तो आपको गुड़ का दान करना चाहिए। जीवन में सौभाग्य और सुख समृद्धि लाने के लिए गुड़ का दान शुभ माना गया है। तो ये थी महत्वपूर्ण वस्तुएं जिनका आपको मकर संक्रांति पर दान करने से आपकी ग्रहों की स्थिति प्रबल रहेगी और आपके जीवन में सुख समृद्धि बनी रहेगी। आपको ये जानकारी और उपाय कैसे लगे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। फिर मिलती है इस तरह के उपाय जानकारी के साथ में, तब तक के लिए राधे राधे, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।